दोनों कप्तान मैच रफरी के साथ टॉस के लिए तैयार इन परिस्तितियों में टॉस हारना बहुत महेंगा पड़ सकता है बहुत ही दिल्चस मैच होना चाहिए ये अब तो एक रोमांचक मैच की शुरुआत करते हुए ये आ रहे हैं दो अमपायर नए गेन के साथ और ये आ रहे हैं फिल्डिंग साइड पूरे जोश और आत्मो विश्वास के साथ ये आये सलामी बले बाब तेज गेन बास को लाया जा रहा है इस छोर से इनिंग की पहली गेम का सामना करते हुए बोलिंग में परिवर्थन स्पिनर से विकेट लेने की कोशिश होगी यहाँ जिस तरह की शोट पिच बॉलिंग के लिए जाने जाते हैं ये गेन बास अकसर बले बास बैक फुट पे ही खेलने की कोशिश में अपनी विकेट गवा देते हैं बहुत ही आकरामक बले बास है ये विशो क्रिकेट में पतरनाख केन और सीधा बले बास के शरीप पे लखी पिछले कुछ मैचों में बहुत ही बेरहमी से दुलाई की है एकवास बोलर्स की इनोंने नजाकत से खेल दिया है सिंगल के लिए इनकी दीमी गति की गेंज से तो बचके ही रहेगा वरना आज के लिए आपकी पारी यहीं समाप्स हो सकती है ओहो हो उठा के खेल दिया है खुपसूरत शोड और यह सीधा बाउंडरी के पार यह तो तौफे में दी गई गेंज थी और बल्ले बास बिलकुल भी नहीं चुके चलिए देखते हैं कि अगली गेंज स्टेडियूम के कौन से हिस्से में जा गिरेगी बहुत ही भाकिशाली रहे वहां बिस कर गए बहुत ही बड़ी आगेंज बास पूरी तरह मिस्स किया वहां बिलकुल भी जरूरत नहीं थी अहां ये शौट खिलने की लगता है अपनी एक अग्रता खुब एठे बहुत ही नजाकत से उठा दिया है वहां छे रहां बोलिंग में परिवर्तन तेज गेंबास को लाया जा रहा है इस आकरामक फील्ड के साथ तो बहुत ही सूजबूज और नियंतरन के साथ गेंबाजी करनी होगी यहां बड़ी अटाइमिंग एक रन असानी से पुरी की जा सकती है और बल्लेबास दोरन का कॉल देते हैं बहुत ही अच्छी रन नी थी यहां बल्लेबास को देखते हुए एक्स्ट्रा कवर पे फील्डर लगाया है बहुत ही पड़िया शॉट पहुत ही बड़ा सिक्स जाने जाते हैं यह बल्लेबास ऐसे शॉटों के लिए और जब फॉर्म में हो तो इन्हें रोपना ना मुम्किन होता है फील्डिंग में परिवर्तन ऐसे फॉर्म में खेल रहे हैं यहां जैसे अंग्रेजी में कहते हैं फॉर्म ओफ इस लाइफ वाह क्या बात है ओहुती बड़ा सिक्स मानों कह रहे थे कि जब तक तोड़ेंगे नहीं तक तक छोड़ेंगे नहीं सुनेहरे फॉर्म में है यहां आजकल आपने अगर एक गलती कर दी तो यह उसका पूरा फाइदा उठाएंगे यह एक ऐसे बल्ले बाज हैं जो ग्राउंड के किसी भी कोने में मार सकते हैं चलिए देखते हैं अगली गेन कहा मारेंगे बल्ले बाज तो ऐसे कॉंफरेंस में हैं कि बॉलर को बता रहे हैं कि अगली बॉल कहा मारेंगे बहुत ही सरल शॉट था यह बल्ले बाज का गेन की रफ्तार का पूरा उप्योग करते हुए गेन को पहुचा दिया है बॉंडरी लाइन के उस पार दर्शक इनके दिवाने हैं और क्यों नहों इतना खुल के खेलते हैं मानों हर बॉल पे चक्का मार देंगे खेल को अग्यों है और अगो एसा लगता है गेन को देखा ही नहीं वहां को निराश लग रहे हैं मेरी माने तो मैं आपको खुश किस्मात समझें जो पर फीप्रीज में ही कड़े है उठा दिया है छे रन जैसे ही बैक पे लगी थी कोई दो राय नहीं था कोई सब्देह नहीं था कि ये छे रन है बल्ले से निकलते ही अपनी किस्मत लिखवा गई थी ये गेन बोलिंग में परिवर्थन स्पिनर से विकेट लेने की कोशिश होगी यहां डीप एक्स्ट्रा कवर पे फील्डर मौजूद बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं थी यहां ये शोट खेलने की लगता है अपनी गावगरता खोब बैठे खेल ले की कोशिश और पूरी तरा चुट हवा में उठा किया है और ये छे रन कोई मौका नहीं था वहां फील्डर के पास और वो सिर्फ बॉल को जाते हुए देख सकते थे इनके तो बल्ले से सिर्फ चौके और छक्के ही जा रहे हैं चलिए देखते हैं अगली गेन का हमारेंगे और ये बोल्ड बहतरीन गेम बाजी निराश होकर पैविलियन दी तरफ लटते हुए बहुत ही बढ़िया गेन जितनी तारीफ करो उतनी ही कम है शानदार गेन बाजी बल्ले बाज अपनी पहली गेन की तैयारी करते हुए थे कोई फिल्डर मौजिद नहीं बहां और गेन जिमारेंगे पार इन्हें अपने लाइन और लेंग्ट को यहां सुधार ना होगा वरना बल्लेबास तो इन्हें माफ करने के मूड में नहीं है उता के खेल दिया है शांदार बल्लेबाजी और यह चेरं बहुत ही अच्छा गैप निकाल रहे हैं आज बहुत ही सटीक प्लेबास का फील्डिंग में परिवर्दन इस आकरामक फील्ड के साथ तो बहुत ही सूजबूज और रहे हैं नियंतरन के साथ गेंदबाजी करनी होगी यहां बाउंडर के मुकाबले बहुत ही लंबी है बहुत ही बढ़िया टाइमिंग और शॉट सेलेक्शन का प्रदर्शन कर रहे हैं यहां लेकिन थोड़ा समल के ले में हैं बड़ी पारी खेलने का पूरा मौका है यहां उसे गवा न पैठें बहुत ही अच्छा अर्दशतक काफी दिनों से यह फॉर्म में नहीं चल रहे थे पर आज यह बहुत अच्छा महसूस कर रहे होंगे फील्डिंग में परिवर्तन एक बार मारा है क्या वो दोबारा मार पाएंगे ओहो ओहो उठा के खेल दिया है खुपसूरत शौट और यह सीधा बाउंडरी के पाएंगे गेंद की लेंग्ट का नुमान तो वो इन्होंने बहुत ही जल्दी लगा लिया था बहुत ही खुपसूरत शौट फील्डिंग में परिवर्तन ऐसे फर्म में खेल रहे हैं जैसे अंग्रेजी में कहते हैं फर्म ओफ इस लाइफ वाह क्या बात है बहुत ही मजाकत से उठा दिया है वहाँ छे रह रह एक बड़ा शौट तो ओवर का लगा चुके हैं लेकिन अब उन्हें इस पारी को एक लंबी पारी में तब्दील करने की कोशिश करनी होगी बहुत ही बड़िया शौट बहुत ही बड़ा सिक्स जाने जाते हैं ये बल्ले बाज ऐसे शौटों के लिए और जब पॉम में हो तो इन्हें रोपना ना मुंकिन होता है शौट अलफास कम पढ़ जाए इस शौट का वर्नन करने में बोलिंग में परिवर्तन तेज गेंदबास को लाया जा रहा है डीप एक्स्ट्रा कवर पे फील्डर मौझूद वहती बड़ा सिक्स मानों कह रहे थे के जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं वहती बड़ीयत आल में दोनों बल्यवाजों की बीच में एक महत्पून पारी बैटिंग टीन के लिए फील्डिंग में परिवर्तन चलिए देखते हैं कि अगली गें स्टेडियम के कौन से हिस्से में जा गिरेगी शॉट गेंबास के पूरे अकड को चकना चूर करती हुई छे रण फील्डिंग में परिवर्तन ऐसे फॉर्म में खेल रहे हैं यहां जैसे अंग्रेजी में कहते हैं फॉर्म ओफ इस लाइफ वाह क्या बात है जो मदद इस गेंबास को इस शोर से मिली है जायज है कि यह उनका फेवरेट एंड होगा उठा दिया है छे रण जैसे ही बैट पे लगी थी कोई दो राए नहीं था कोई सदेह नहीं था कि यह छे रण है फील्डिंग में परिवर्दन अंपार का इशारा वाइट बॉल्ड इनकी धीमी गति की गेंज से तो बचके ही रहेगा वरना आज के लिए आपकी पारी यहीं समाप्स हो सकती है कने करने में ना काम पूरी तरह मिस किया एक बार फिर स्वागत है आप सब का दूसरी पार और यह आ रहे हैं दो अंपार्स फील्डिंग विकेट समाल के खेलना होगा यहां मैच स्पिन गेंबास को लाया जा रहा है यहां बोलिंग में परिवर्टन तेज गेंबास को लाया जा रहा है बोलिंग में परिवर्टन तेज गेंबास को लाया जा रहा है बोलिंग में परिवर्टन स्पिनर से विकेट लेने की कोशिश होगी यहां पिछले कुछ मैचों से बहुत बार पॉइंट की दिशा में खेल के आउट हुए हैंगे इसलिए अब पॉइंट पे फिल्डर मौजूद उटा के खेल दिया है शानदार बल्ले बाजी और यह चे रण दर्शक इनके दिवाने हैं और क्यों नहों इतना खुल के खेलते हैं मानों हर बॉल पे छका मार देंगे और यह शाट बस एक रण ही निपाई पाई जिस तरह आजकल स्पिनर की दुलाई करते हैं यह क्या लगता है आपको कितने चक्के मारेंगे इस ओवर में लाइन और लेंक मापने में तो एक सेकेंड नहीं लगाते यह बहुत ही बढ़िया सिक्स यह तो तौफे में दी गई गेन थी और बल्ले बास बिल्कुल भी नहीं चुके इनके तो बल्ले से सिर्फ चौके और छक्के ही जा रहे हैं चलिए देखते हैं अगली गेन कहा मारेंगे हवा में खेल दिया था ठीक तरह टाइम नहीं कर पाये थे यहां और यह आउट बहुत ही निराश लग रहे हैं इनकी दीमी गटी की गेन से तो बचके ही रहेगा वरना आज के लिए आपकी पारी यहीं समाप्स हो सकती है हवा में खेल दिया था ठीक तरह टाइम नहीं कर पाये थे यहां और यह आउट बहुत ही निराश लग रहे हैं बल्ले बाज अपनी पहली गेन की तैयारी करते हुए थे चुरा लिया है एक रण बड़िया रणिंग बिठीन दर चेट से बहुत ही बड़ी अताल मेल दोनों बल्ले बाजों की बीच में अच्छी रणिं मिट्वीन दर विकेट्स बोलिंग में परिवर्थन स्पिनर से विकेट लेने की कोशिश होगी यहां बल्ले बाज अपनी पहली गेंग की तैयारी करते हुए हवा में खेल दिया था ठीक तरह टाइम नहीं कर पाये थे यहां और यह आउट इस आकरामक फील्ड के साथ तो बहुत ही सूजबूज और नियन्तरन के साथ गेंग बाजी करनी होगी यहां बल्ले बाज की आँखे तो ओची आँखे की आँखे कर आऊ चुकी है इनवास के हाथ से ही बॉल का लाइन और लिंग समझ चुके थे वो बहुत ही प्यारा चक्ता बहुत ही बड़िया टाइमिंग और शॉट सेलेक्शन का प्रदर्शन कर रहे हैं यहां लेकिन थोड़ा समल के ले में है बड़ी पारी खेलने का पूरा मौका है कहीं उसे गवा न बैठे हवा में खेल दिया था ठीक तरह टाइम नहीं कर पाये थे यहां और यह आउट बहुत ही निराश लग रहे हैं पिछले कुछ मैचों से बहुत बार पॉइंट की दिशा में खेल के आउट हुए हैं इसलिए अब पॉइंट पे फिल्डर मौझूद खेल दिया है गाप में और यह एक राइब बहुत ही कॉन्फिडेंट अपील यहां बॉलर की और अमपायर नौट आउट देते हुए जो मदद इस गेनबास को इस शोर से मिली है जायज है कि यह उनका फेवरिट एंड होगा बहुत ही कॉन्फिडेंट अपील यहां बॉलर की और अमपायर नौट आउट देते हुए बिल्कुल भी जरूरत नहीं थी यहां यह शोर्ट खेलने की लगता है अपनी एका ब्रता थो बैठे बहुत ही अच्छी थाल मेल दोनों बल्ले बाजों की बीच में अच्छी रनी मिट्वीन दे विकेट्स जिस तरह की शॉट पिच बॉलिंग के लिए जाने जाते हैं यह गेनबास अक्सर बल्ले बाज बैक फूट पे ही खेलने की कोशिश में अपनी विकेट गवा देते हैं नजाकत से खेल दिया है सिंगल के लिए बहुत ही बड़ी अताल मेल दोनों बल्ले बाजों की बीच में अच्छी रनी मिट्वीन दे विकेट्स बहुत ही अलग किसम की फील लगाई है यहां कप्तान ने देखना बहुत दिल्चस्प होगा कि क्या करेंगे अब बल्ले बाज और यह शॉट पस एक रनी निकान पाए बहुत ही बड़ी अताल मेल दोनों बल्ले बाजों की बीच में अच्छी रनी मिट्वीन दे विकेट्स पॉल हवा से बाते करती ही सीधा बांडरी लैंग के पार छे रन एक बार मारा है क्या वो दोबारा मार पाएंगे चुरा लिया है एक रन बड़ी अरनी बिट्वीन दे विकेट्स बहुत ही confident अपील यहां बॉलर की और अमपाएर नॉट आउट देते हुए पिछले कुछ मैचों से बहुत बार पॉइंट की दिशा में खेल के आउट हुए हैंगे इसलिए अप पॉइंट पे फिल्डर मौजूद ओहो ओहो उठा के खेल दिया है खुपसूरत शौड और यह सीधा बाउंडरी के पाथ ऐसे फॉर्म में खेल रहे हैं यहां जैसे अंग्रेजी में कहते हैं फॉर्म ओफ इस लाइफ वाह क्या बात है खेल दिया है गाप में और यह एक रांड इस आकरामक फील्ड के साथ तो बहुत ही सूजबूज और नियंतरन के साथ गेनबाजी करनी होगी यहां उठा के खेल दिया है गाप में गई और यह बैतरीन चौका एक बड़ा शौट तो ओवर का लगा चुके हैं लेकिन अब उन्हें इस पारी को एक लंबी पारी में तब्दील करने की कोशिश करनी होगी बहुत ही कॉन्फिडेंट अपील यहां बॉलर की और अमपायर नॉट आउट देते हुए नजदी की मामला हो सकता है यहां बहुत ही बड़िया अपील की थी और मुझे तो लगता है के रिव्यू जरूर लेंगे छ जड़ेंगे सब्क्रीमर की औरेंगे तो ना चामता है बॉलरू खब्सक्रुन क्या के वादा सिब्मयिट में आफये है लोगत हISTरी इस यह कहीं हाउ तो नहीं पड़ा से लीजाए यह दॉदमार्वादती अच्पिसें लेगारेश, दो जोहां लिए भी आपर वाहरे ज कुछ आपके लिए उप्टमाँ दूजए डूचिक लाइट! बहुती निराश लग रहे हैं डीप पॉइंट ट्रेफील्डर लगाया है कप्तान में बहुती अच्छी थाल मेल बहुती बढ़ी अच्छी रणी मिट्वीन दॉइंट विकेट्स नजाकत से खेल दिया है सिंगल के विए बल्लेबास अपनी पहली गेन की तैयारी करते हुए और ये शॉट बस एक रही निकालता है जिस तरह की शॉट पिच बॉलिंग के लिए जाने जाते हैं ये गेन बस अक्सर बल्ले बस बैक फुट पे ही खेलने की कोशिश में अपनी विकेट गवा देते हैं बहुती असान सा कैच और रेन सीडा फिल्डर की जोली में निवाश होकर पेविलियन के तरह लटते हुए बल्ले बाज अपनी पहली गेंग की तैयारी करते हुए बहुती बढ़िया कैच फिल्डिंग को जाज बहुत खुश होंगे इस प्रदर्शन से दोनों टीमों के प्लियर एक दूसरे का हाथ मिलाते हुए आंपने और मन आमेच झाच एक फुम वस रहु वर्स झाल